हेलो बच्चों, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। जैसे कि मैंने अपने पिछले तीन वीडियोस में आपको बताया है कि हिंदी विकास मंच द्वारा एक हिंदी का ओलंपियाड लिया जा रहा है, जो कि है आपके सितंबर में। तो उसकी डेट, क्या प्रोसीजर है, सबका वीडियो मैं पहले ही बना चुकी हूँ। आज मैं उसमें जो सिलेबस दिया गया था, जिसका ये वीडियो मैं बना चुकी हूँ, उसके एक भाग जो कि थे राष्ट्रीय चिन्ह, भारत के राष्ट्रीय चिन्ह, उसके बारे में आपको बता रही हूँ। ये वीडियो भी हो सकता है दो भाग में आए आपके लिए। इस वीडियो में कुछ कुछ राष्ट्रीय चिन्ह बताऊँगी और अगले वीडियो में बाकी के बचे हुए राष्ट्रीय चिन्ह बताऊँगी। तो शुरू करते हैं हमारा पहला टॉपिक जो है भारत के राष्ट्रीय चिन्ह। यहाँ पर भारत की राष्ट्रीय पहचान के प्रतीक यानी कि भारत के राष्ट्रीय प्रतीकों, पशु, पक्षी, विरासत पशु, खेल आदि का विवरण विवरण दिया गया है। यह प्रतीक भारतीय पहचान और विरासत का मूलभूत हिस्सा है। राष्ट्रीय चिन्ह किसी भी देश की संस्कृति और विरासत का प्रतीक होते हैं। उसी प्रकार भारतीय राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह भारत की विरासत और पहचान का प्रतीक है। आप सभी जानते हैं कि हर किसी की कुछ नेशनल सिंबल्स होते हैं, इन्हें इंग्लिश में नेशनल नेशनल सिंबल्स कहते हैं। उसी से हम उस देश को पहचानते हैं, चाहे उसका झंडा हो, उसका नेशनल एंथम हो, उसका फल हो, कुछ भी हो, उसकी कैपिटल हो, तो हम उसी के बारे से उसे पहचानते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको भारत के जो नेशनल सिंबल्स हैं उनके बारे में बताऊंगी। एक एक करके बताएंगे और उनका थोड़ा सा डिटेल में विस्तार में पढ़ेंगे, क्योंकि जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो सिर्फ इतना तो नहीं पूछे जा सकते हैं कि राष्ट्रीय पशु कौन सा है या पक्षी कौन सा है, उससे जुड़े हुए कुछ और भी प्रश्न हो सकता है पूछे जाएं। तो कोशिश कर रही हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा डिटेल में आपको ये बताने की कि नेशनल सिंबल्स क्या हैं, उनकी क्या खासियत है, वो कब अपनाए गए या वो क्यों अपनाए गए। तो शुरू करते हैं नेशनल सिंबल्स ऑफ इंडिया। तो अब है, सबसे पहला है हमारा राष्ट्रीय ध्वज या जिसे हम झंडा कहते हैं, जो कि तिरंगा है। तिरंगा बना ही त्रि जमा रंग से, त्रि का मतलब तीन और रंग का मतलब जो कि उसमें रंग है, यानी कि तीन रंगों से मिलकर बना है हमारा तिरंगा। और इसका हर एक रंग अपने बारे में एक ख़ास पहचान रखता है। और इसका बीच में जो चक्र दिया गया है जिसमें कि 24 ये जो तिल्लियाँ बनी हुई हैं जिसे हम स्पोक्स कहते हैं, वो भी अपने आप में एक नई और एक अलग सी ही पहचान देते हैं। तो पढ़ते हैं इसके बारे में।
भारत के राष्ट्रीय ध्वज में समान अनुपात में केसरिया, जिसे इंग्लिश में सेफ्रन, सफ़ेद इट मीन्स वाइट एंड हरे रंग की सैंतीस पट्टियाँ होती हैं। इन तीनों रंगों के कारण भारत के रंग को तिरंगा, भारत के ध्वज को तिरंगा कहा जाता है। भारत ध्वज की चौड़ाई और लंबाई का अनुपात क्रमशः दो अनुपात तीन होता है, यानी कि इसका ratio two is to three होता है। ध्वज में सफ़ेद रंग की पट्टी के बीचों बीच गहरे नीले रंग का चक्र बना होता है, जिसमें 24 तीलियाँ होती हैं। यह चक्र सारनाथ में स्थित अशोक स्तंभ से लिया गया है। सारनाथ जो कि आपका मध्य प्रदेश में है, उसमें जो अशोक स्तंभ बना था उसमें से ये लिया गया है। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को भारतीय संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे को अपनाया था। भारत के राष्ट्रीय ध्वज में स्थित केसरिया रंग त्याग और बलिदान, सफ़ेद रंग सत्य, शांति और पवित्रता का तथा हरा रंग देश की समृद्धि और उर्वरकता का प्रतीक या प्रदर्शक हैं। उसके अलावा जो हमारे राष्ट्रीय ध्वज में जो चक्र लिया गया है वो निरंतर उन्नति और प्रगति करने का सिंबल है या प्रतीक है। अब हमारा दूसरा है राष्ट्रीय चिन्ह जो है अशोक अशोक स्तंभ। ये अशोक स्तंभ जो है वो आपने जितनी भी करेंसी है इंडिया में उस पर सभी पर देखने को मिलता है। जितने भी जो राष्ट्रीय मॉन्यूमेंट है, राष्ट्रीय इमारतें हैं, चाहे वो आपका राष्ट्रपति भवन हो या और भी हो, वहाँ पर भी ये आपको अशोक स्तंभ देखने को मिलता है। और इस अशोक स्तंभ के नीचे लिखा हुआ है सत्यमेव जयते, यानी कि सत्य की सदैव विजय हो। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह जिसे हम नेशनल एम्बलम कहते हैं, अशोक स्तंभ मौर्य साम्राज्य के शासक महान सम्राट अशोक द्वारा सारनाथ में बनवाए गए स्तंभ से लिया गया है। इस स्तंभ में चार शेर एक दूसरे से पीठ से पीठ सटाकर बैठे हुए हैं और उनमें से एक सिंह के नीचे लिखा है सत्यमेव जयते, जिसे राष्ट्र चिन्ह में दर्शाया गया है, जो कि देवनागरी लिपि में अंकित है। इसका अर्थ है सत्य की ही विजय होती है। देवनागरी लिपि जो कि हिंदी भाषा की लिपि है और संस्कृत भाषा की भी लिपि है, तो इसलिए सत्यमेव जयते का मतलब है सत्य की ही विजय होती है। और जो हमारा नेशनल, ये जो आपका नेशनल एम्बलम है, ये अशोक द्वारा स्थापित किए गए अशोक स्तंभ से लिया गया, जो कि सारनाथ में है।
26 जनवरी 1950 को अशोक स्तंभ को भारत के राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में आधिकारिक रूप से स्वीकारा गया था। 26 जनवरी 1950 को हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। इस दिन हमने अपना संविधान लागू किया था और उसी दिन अशोक स्तंभ को राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में स्वीकार किया गया था। अगला हमारा जो राष्ट्रीय सिंबल है वो है भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार, जो कि होता है भारत रत्न। और भारत रत्न सबसे बड़ा भारत का नागरिक सम्मान माना जाता है, राष्ट्रीय सम्मान माना जाता है। इससे पहले बहुत और भी सम्मान दिए जाते हैं, जैसे पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण। इसके बाद जिसे ये सभी सम्मान प्राप्त हो जाते हैं, उसे ही आखिरी में भारत रत्न दिया जाता है। ये बात ध्यान रखनी है, किसी भी व्यक्ति को सीधे भारत रत्न नहीं दिया जाता है। उसे पहले पद्मश्री, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, ये सारे पुरस्कार मिलते हुए जब वो इतना काबिल हो जाता है कि उसे भारत रत्न दिया जा सकता है, तब उसे भारत रत्न दिया जाता है। और भारत रत्न पर एक पान के पत्ते की शेप है और बीच में ये जो चक्र है वो अंकित है। भारत रत्न भारत का सर्वोच्च राष्ट्रीय पुरस्कार और सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। भारत रत्न सम्मान राष्ट्रीय सेवा में असाधारण कार्य करने वाले व्यक्ति को प्रदान किया जाता है। इन राष्ट्रीय सेवाओं में विज्ञान, कला, साहित्य, खेल और सार्वजनिक सेवा के क्षेत्र सम्मिलित होते हैं। इस पुरस्कार के रूप में पुरस्कार प्राप्तकर्ता को एक प्रमाण पत्र और तमगा दिया जाता है, यानी कि एक मेडल दिया जाता है। यह पुरस्कार में, इस पुरस्कार में धनराशि नहीं दी जाती है। इसमें कोई भी धनराशि नहीं दी जाती है, बाकी पुरस्कारों में दी जाती है। भारत रत्न की शुरुआत 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को भारत के तात्कालिक राष्ट्रपति श्री श्री राजेंद्र प्रसाद द्वारा की गई थी, जो कि भारत के पहले राष्ट्रपति भी थे। यानी कि 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को पहली बार भारत रत्न दिया गया था। अब अगला जो सिम जो पहचान है भारत की, वो है भारत की राजभाषा। इस, ये भारत की राष्ट्रभाषा भी है, पर इसे हम राजभाषा के रूप में मानेंगे, पढ़ेंगे, क्योंकि राष्ट्रभाषाएं भारत में और भी हिंदी के अलावा 21 और भी हैं, क्योंकि कुल मिलाकर 22 राजभाषाएं हैं, राष्ट्रभाषाएं हैं। हिंदी भारत की राष्ट्रीय भाषा कोई नहीं है, ये ध्यान रखने की बात है, क्योंकि एक नहीं है, वो बहुत सारी हैं, तो उन सभी को हमने राष्ट्रीय भाषा का नाम दिया है। भारत की कोई भी राष्ट्रीय भाषा नहीं है। हिंदी भारत की राष्ट्रीय भाषा ना होकर महज एक राजभाषा है, यानी सिर्फ राजकाज अर्थात सरकारी कार्य के लिए उपयोग की जाने वाली भाषा।
भारत के संविधान के अनुच्छेद 343 के तहत हिंदी भारत की राजभाषा मात्र है। भारत के संविधान में राष्ट्रभाषा का कोई उल्लेख नहीं है। हालाँकि 22 भाषाओं को आधिकारिक भाषा का दर्जा प्राप्त है, जो हैं हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, असमिया, बंगाली, बोडो, डोगरी, गुजराती, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मितई यानी कि जिसे हम मणिपुरी भी कहते हैं, मराठी, नेपाली, उड़िया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु और उर्दू। ये सभी हमारी आधिकारिक रूप से भाषाएँ हैं, पर इनमें से किसी एक को आप राष्ट्रभाषा नहीं कह सकते हैं। अब है हमारी भारत की राष्ट्रीय लिपि या आधिकारिक लिपि, जो कि देवनागरी लिपि है। अनुच्छेद 343 ए के अनुसार देवनागरी लिपि में लिखी गई हिंदी को आधिकारिक भाषा कहा जाता है। अतः यह माना जा सकता है कि भारत की राष्ट्रीय लिपि देवनागरी है। और आपको पता होगा कि 14 सितंबर को भारत में हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि 14 दिसंबर को ही भारत को, भारत की हिंदी भाषा को भारत ने अपनी राज्य भाषा के रूप में स्वीकार किया था। अब हम पढ़ते हैं भारत का राष्ट्रीय पशु। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन है? तो भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। बाघ, लायन नहीं है, ये ध्यान रखिए, बाघ है। वर्ष अप्रैल 1973 को बाघ या रॉयल बंगाल टाइगर को भारत का राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया था। इससे पहले भारत का राष्ट्रीय पशु शेर हुआ करता था। तेज फुर्ती और शक्ति के कारण बाघ को भारत का राष्ट्रीय पशु माना गया था है। बाघ का जंतु वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टाइग्रिस होता है। यानी कि अप्रैल 1973 से पहले शेर था, पर अप्रैल 1973 को बाघ यानी कि हम ये कह सकते हैं बंगाल टाइगर को भारत का राष्ट्रीय पशु माना गया, क्योंकि वो शेर से अधिक फुर्ती वाला था और शक्ति वाला था। और जो बाघ का साइंटिफिक नेम है उसे हम पैंथेरा टाइग्रिस कहते हैं। अब हम पढ़ते हैं भारत का राष्ट्रीय पक्षी, जो कि मोर है, और या हम इसको पीफॉल भी कहते हैं, ठीक है, पिकॉक या पीफॉल। 26 जनवरी 1963 को भारत मोर को भारत का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था। मोर बेहद सुंदर और आकर्षक पक्षी होता है, जो प्राय दक्षिण एशिया में पाया जाता है। संस्कृत को मो, मोर को संस्कृत भाषा में मयूर के नाम से जाना जाता है। मोर का जंतु वैज्ञानिक नाम पावो क्रिस्टेटस होता है।
पावो क्रिस्टेटस होता है। यानी कि 26 जनवरी उन्नीस में मोर को राष्ट्रीय पक्षी माना गया, क्योंकि ये बहुत सुंदर होता है और ये ज़्यादातर दक्षिण एशिया वाले भाग में पाया जाता है, जिसमें कि हमारा भारत पड़ता है। तो इसका साइंटिफिक जो नेम होता है वो पावो क्रिस्टोटस होता है। तो उम्मीद करती हूँ ये नेशनल सिंबल्स आपके लिए उपयोगी हैं। ये मैं आज यहीं पर ख़त्म करती हूँ। नेक्स्ट वीडियो में इसके पार्ट टू में जो बाकी के नेशनल सिंबल्स हैं हमारे, जो राष्ट्रीय चिन्ह हैं, वो लेकर आऊँगी। अगर आपको ये उपयोगी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।